तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं इस साल की one of the hidden gems proper horror film को, जिसका नाम है immaculate, जिसका मीनिंग होता है टाइडी, नीट, यानी कि साफ सुथरा। फिलहाल इस movie की आईएमडीबी रेटिंग है 6.5 स्टार्स आउट ऑफ 10 और ये रेटिंग ऊपर नीचे हो रही है तो ज़्यादा ध्यान मत देना, movie काफ़ी बढ़िया है। movie के अंदर आपको कॉन्वेंट मिलेगा, नन्स का कॉन्सेप्ट मिलेगा और एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट भी है जिसको देखकर आपको मजा आ जाएगा। तो असली पत्तों के लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना होगा, लेकिन ट्रस्ट मी movie काफी बढ़िया है, काफी इंटरेस्टिंग है। बाकी मैंने हाल ही में ही एक्सप्लेन किया है Victoria Ek Rahasya फिल्म को, जो कि काफी बढ़िया movie है। supernatural एंगल के साथ साइकोलॉजिकल एंगल भी है, तो आपको देखने में वो भी अच्छी लगेगी। तो उसको देखने के लिए आपको नीचे जाना है डिस्क्रिप्शन में और पिन comment में, जहां पर आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो movie की शुरुआत एक बहुत बड़े कॉन्वेंट को दिखाते हुए होती है, जिसके अंदर हम एक सिस्टर को देख पाते हैं जो कि घबराते हुए अपना सामान पैक कर रही थी और वो फिलहाल के टाइम पर वहां दीवार पर कुछ चीजें लिखकर एक फोटो को टांग देती है, जिसके बाद वो मदर सुपीरियर के रूम में जाकर मेन गेट की चाबी चुराती है। मतलब कि साफ था वो उस कॉन्वेंट से भागने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसने दीवार पर कुछ लिखा भी था जिसका साफ मतलब था कि वो सबको कुछ चेतावनी भी देना चाहती है। लेकिन जैसे ही वो मेन गेट को खोलने की कोशिश कर रही होती है, तभी अंदर से चार काला लिबास पहने हुई सिस्टर्स आकर उसे पकड़कर वापस अंदर ले जाती हैं और अब सजा के तौर पर उसे टॉर्चर करके जिंदा ही एक कॉफिन के साथ दफना दिया जाता है, जिसके साथ ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। खैर अब आगे के समय में हम सिसिलिया नाम की एक लेडी को देख पाते हैं जो कि खुद एक सिस्टर थी और वो स्टेशन पर खड़े होकर किसी का इंतजार कर रही थी। तभी वहां पर एक आदमी आता है जो कि सिसिलिया को पिक करके उसी कॉन्वेंट के बाहर लेकर जाता है जिसको हमने movie की शुरुआत में देखा था, जहां पर हम जानते हैं कि क्या होता है। खैर अब यहाँ पर आने पर उसकी मुलाकात मदर सुपीरियर से होती है, जो कि असल में उस कॉन्वेंट की सबसे सीनियर मेंबर्स में से एक थी। खैर अभी के समय पर मदर सुपीरियर सिसिलिया के लुक्स की तारीफ करती है और वहां से उसे सिस्टर इजाबेल के साथ उसके रूम की तरफ भेज देती है। अब यहाँ पर जब सिसिलिया इजाबेल के साथ जा रही होती है तब वो उसको इस कॉन्वेंट के बारे में सारी जानकारी देने लगती है और तब हम लोग समझ पाते हैं कि यहाँ पर ये जगह कॉन्वेंट है जहाँ पर उन सिस्टर्स का ख्याल रखा जाता है जो कि बहुत समय से सिस्टर्स थी, लेकिन अब वो बूढ़ी हो गई हैं और उनका ख्याल रखने के लिए कोई भी नहीं है। और यही रीजन था कि सिसिलिया को इटली के अंदर इस कॉन्वेंट में बुलाया गया था और उसको बुलाने वाले कोई और नहीं बल्कि फादर सेल टेडेस्की होते हैं। और क्योंकि सिसिलिया को भी ऐसे लोगों की मदद करना अच्छा लगता था, इसलिए वो वहां पर आने के लिए तैयार हो गई। अब आगे जब सिसिलिया अपने रूम में पहुंचती है तो वहां पर उसकी मुलाकात सिस्टर ग्वेन से होती है, जो कि वहां पर सिगरेट पी रही थी। अब वो दोनों जब आपस में बातें करते हैं तो हम लोग जान पाते हैं कि असल में सिसिलिया का वहां पर ट्रांसफर हो गया है। साथ ही साथ उसने सिस्टर बनने के लिए इसलिए डिसाइड किया था क्योंकि जब वो छोटी थी तो एक बार वो एक लेक में गिर गई थी और क्योंकि उसको तैरना नहीं आता था तो वो डूबने लगी। फिर जब उसको बाहर निकाला गया तो डॉक्टर तक ने ये कह दिया कि सिसिलिया खत्म हो चुकी है, लेकिन अगले ही पल सात मिनट बाद वो वापस से सही हो गई और तब से उसे लगता है कि जीसस क्राइस्ट यानी कि गॉड ने ही उसको किसी काम के लिए उस दिन बचाया था।
और तब से ही वो उन्हें बहुत ज्यादा माना करती है। अब वो लोग इन सब के बारे में बात कर ही रहे थे कि तभी सिसिलिया को ओथ लेने के लिए बुलाया जाता है, जहां पर फादर सेल टेडेस्की और कार्डिनल फ्रैंको मेरोला उसकी ओथ को पूरा करवाते हैं, जिसमें सिसिलिया ने ये कमिटमेंट करा था कि वो पूरी जिंदगी अब जीसस क्राइस्ट के नाम कर रही है और अब आगे वो किसी भी आदमी के साथ किसी भी तरह का कोई भी रिश्ता नहीं बनाएगी। और अब उसकी ओथ पूरी होने के बाद में वो जाकर टेडेस्की से बातें करने लगती है, जहां पर फादर उससे खुद का खास ख्याल रखने को कह रहे थे, जिस पर सिसिलिया भी मान जाती है। अब आगे जब वो बाथरूम में जाती है तभी वहां पर उसको किसी के रोने की आवाजें आने लगती हैं और अब उस आवाज का पीछा करते हुए जब सिसिलिया चर्च के अंदर जाती है तो वहां पर एक सिस्टर जमीन पर लेटकर जोर जोर से रो रही थी। तब सिसिलिया उन्हें शांत करवाने की कोशिश करने लगती है, लेकिन जैसे ही उसकी नजर सिस्टर के चेहरे पर पड़ती है तो सिसिलिया बहुत डर जाती है, क्योंकि उस सिस्टर का पूरा चेहरा बहुत ही ज्यादा भयानक था। लेकिन होता यह है कि तभी वहां पर सिस्टर फ्रेंचेस्का पहुंच जाती है और जब सिसिलिया वापस से दूसरी सिस्टर को देखती है तो वहां पर कोई नहीं था। अब आगे फ्रेंचेस्का उसको एक रूम में लेकर जाती है जहां पर जीसस क्राइस्ट की बॉडी मौजूद थी, साथ ही साथ वहां पर एक नेल भी रखा हुआ था। तब वहां पर सिस्टर फ्रेंचेस्का ये चाहती थी कि सिसिलिया उस कील से अपनी बॉडी पर वैसे ही मार्क्स बनाए जैसे कि जीसस क्राइस्ट की बॉडी पर छोटे छोटे छेद थे, यानी कि जब उनको क्रूसीफाई करा गया था, जिसको सुनकर सिसिलिया वहीं बेहोश हो जाती है। और फिर जब उसकी आंख खुलती है तो वो एक पिंजरे के अंदर कैद थी, जहां पर उसकी रखवाली करने के लिए एक गार्ड को भी बिठाया गया था, जिससे जब सिसिलिया उसको जाने के लिए कहती है तो वो गार्ड कोई भी रिप्लाई नहीं करता। तभी पीछे की दीवार से दो हाथ निकलकर सिसिलिया को नीचे खींच लेते हैं और काफी सारी सिस्टर्स आकर उसको मारने की कोशिश करने लगती हैं, जिससे सिसिलिया की अब नींद टूट जाती है। मतलब कि फिलहाल के टाइम पर वो एक नाइटमेयर देख रही थी। खैर इस नाइटमेयर की वजह से सिसिलिया बहुत ही ज्यादा डर गई थी, लेकिन तभी उसे अपने रूम के अंदर कोई दिखाई देता है, लेकिन लाइट्स ऑन करने पर वहां कोई नहीं था। अब अगले दिन हम लोग देख पाते हैं कि जब चर्च के अंदर यानी कि कॉन्वेंट के अंदर मीटिंग चल रही थी, तब वहां पर मदर सुपीरियर की एक बात पर सिसिलिया को थोड़ी हंसी आ जाती है। लेकिन मदर सुपीरियर को सिसिलिया की यह हरकत पसंद नहीं आई थी, लेकिन अभी वो कुछ नहीं कहती और सब अपने अपने काम में लग जाते हैं। जहां पर पहले सिसिलिया कपड़े धोकर सुखाती है और उसके बाद उसको चिकन को मारने के लिए कहा जाता है ताकि खाना बनाया जा सके, लेकिन सिसिलिया वो नहीं कर पाती। और फिर जब वो कपड़े उठाती है तब वहां पर उसे एक सिस्टर घूर रही थी। अब रात में जब सिसिलिया सो रही होती है तभी अचानक से वहां पर एक बूढ़ी औरत आकर उसके बाल काटने लगती है, जिससे कि सिसिलिया बहुत ही ज्यादा डर जाती है। लेकिन क्योंकि उसे लगता है कि शायद उस औरत को नींद में चलने की बीमारी होगी, इसलिए वो उसको वापस उसी जगह पर लेकर सुला देती है जहां पर बाकी सारी रिटायर्ड सिस्टर सो रही थी। लेकिन अभी के टाइम पर जब वो वहां से जाने लगती है तभी वो उस औरत के पैर में एक क्रॉस का निशान नोटिस करती है जो कि जलने की वजह से हुआ था। लेकिन जलने की वजह से स्पेसिफिक क्रॉस का बनना बहुत ही वियर्ड है, जिसको देखकर सिसिलिया को कुछ समझ नहीं आता। इनफैक्ट हमें समझ नहीं आता। आई मीन सपोज करो जैसे कि हम इंडिया की ही बात करते हैं, कभी कभार गलती से हाथ जल जाता है या फिर फिंगर पर चोट लग जाती है, लेकिन वहां पर अचानक से खुद पे खुद ओम बन जाए तो आप भी सोचोगे ना कि ये कैसे हुआ। तो यहाँ पर वही सेम चीज थी, लेकिन यहाँ पर फॉरेन की बात है।
खैर, अगले दिन जब सिसिलिया बाहर नहाकर आती है तो उसकी मुलाकात सिस्टर फ्रीदे से होती है, जिससे बात करके उसे पता चलता है कि असल में फ्रीदे को एक इंसान ने धोखा दिया था और इसलिए उसने सिस्टर बनने का डिसाइड कर लिया ताकि उसे आगे किसी के साथ रिश्ता ही न रखना पड़े। तब सिसिलिया भी उसको अपनी कहानी के बारे में बताती है और तभी अचानक से उसको वॉमिट होने लगती है। फिर जब सिसिलिया का चेकअप करवाया जाता है तो शॉकिंग बात सामने आती है कि सिसिलिया प्रेग्नेंट है। जी हाँ, जो कि शॉकिंग था हो ही नहीं सकता था। और ये बात जानकर तो सिसिलिया को खुद बहुत बड़ा धक्का लगता है, क्योंकि उसके हिसाब से आज तक उसने किसी के साथ भी कोई शारीरिक संबंध नहीं बनाए थे, यानी कि वो वर्जिन थी। तब फादर उससे सब कुछ पूछते हैं, लेकिन सिसिलिया अपनी बात पर अड़ी रहती है। लेकिन जब सभी लोग ये जानते हैं कि सिसिलिया ने किसी के साथ संबंध नहीं बनाया है और उसके बाद भी वो प्रेग्नेंट है, तो सबको लगने लगता है कि शायद वो वर्जिन मैरी है और सिसिलिया के पेट में जीसस क्राइस्ट हैं और शायद से जीसस क्राइस्ट फिर से धरती पर आने वाले हैं शांति बनाने के लिए, इसलिए वो सब उसको प्रिंसेस ट्रीटमेंट देना चालू कर देते हैं। लेकिन इजाबेल को ये सब पसंद नहीं आ रहा था और तभी हम देखते हैं कि अगली बार जब सिसिलिया को वॉमिट होती है तो उसका एक दांत भी टूट जाता है, जिससे कि सिसिलिया बहुत ही शॉक्ड हो जाती है। वैसे भी ये प्रेगनेंसी नॉर्मल थी ही नहीं, लेकिन दांत का टूट जाना काफी वियर्ड था। खैर, अगले दिन जब सिसिलिया नहा रही होती है तभी वहां पर इजाबेल पहुंच जाती है, जो कि सिसिलिया को डुबोकर जान से मारना चाहती थी और उसके हिसाब से शायद उसे सिसिलिया की जगह पर होना था। तब सिसिलिया बहुत जोरों से चिल्लाने लगती है, इसलिए वहां पर बाकी सब आकर इजाबेल को पकड़कर अपने साथ लेकर चले जाते हैं। और ये स्टेटमेंट काफी अजीब थी कि उसकी जगह उसे होना चाहिए था, माइट भी शायद वो प्रेगनेंसी की बात कर रही है। खैर, अब वापस से डॉक्टर गैलो को सिसिलिया का चेकअप करने के लिए बुलाया जाता है, जिसको चेक करने के बाद वो बताते हैं कि सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन आज के हादसे की वजह से सिसिलिया बहुत ही ज्यादा डर गई थी, इसलिए वो टेडेस्की से उसको हॉस्पिटल में शिफ्ट करवाने को कहती है, जिस पर टेडेस्की इसके लिए साफ इनकार कर देता है, क्योंकि उसके हिसाब से जैसा ध्यान वो सिसिलिया का रख सकते थे वैसा कोई और नहीं रख सकता, जिसको सुनकर सिसिलिया शांत हो जाती है। अब अगले दिन जब सिसिलिया अपना काम कर रही थी तभी उसको किसी के चिल्लाने की आवाज आती है और जब वो बाहर जाकर देखती है तो वहां पर इजाबेल ने छत से कूदकर खुद की जान ले ली थी, जिससे कि उसका चेहरा पूरी तरह से बिगड़ चुका था, जो कि देखने के बाद सिसिलिया काफी डर गई और इसलिए वो रोने लगती है। फिर जब वहां से इजाबेल की बॉडी लेकर जाई जा रही होती है तभी वहां पर हम सिस्टर ग्वेन को देख पाते हैं, जो कि सबको समझाने की कोशिश कर रही थी कि उन सबको वहां से चले जाना चाहिए, वरना जो हाल आज इजाबेल का हुआ है आगे चलकर उनका भी हो जाएगा। लेकिन तभी वहां पर डीकन एंजो आता है, जो कि ग्वेन को पकड़कर अपने साथ लेकर चला जाता है। खैर, अब रात में हम वापस से सिसिलिया को देखते हैं। जब वो अपने रूम में बैठी हुई थी तभी वहां पर उसके रूम की वो फोटो नीचे गिर जाती है, जिसके पीछे movie की शुरुआत में उस सिस्टर ने भागने से पहले कुछ लिख दिया था, लेकिन कैथोलिक भाषा होने की वजह से सिसिलिया को कुछ भी समझ में नहीं आता और इसलिए वो डिक्शनरी में जाकर चेक करने लगती है।
जिससे उसको पता चलता है कि उसके साथ जो हो रहा है वो शैतान की वजह से हो रहा है, लेकिन अभी भी सिसिलिया को समझ में कुछ नहीं आया था। और अब जब वो कॉन्वेंट में रखे हुए अपने डॉक्यूमेंट्स को चेक करती है तो उसके बारे में वहां पर छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई थी, जिसको देखने के बाद सिसिलिया को बहुत बड़ा झटका लगता है कि इन सब की क्या जरूरत है, क्योंकि उसने इतना सब कुछ अपने बारे में किसी को भी नहीं बताया था और इसका मतलब साफ था कि सिसिलिया को पूरी प्लानिंग के साथ वहां पर लाया गया है। लेकिन अभी के टाइम पर सिसिलिया कुछ सोच पाती कि तभी उसे किसी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और जब वो आवाज का पीछा करते हुए एक रूम के बाहर पहुंचती है तो वो सिस्टर ग्वेन को देख पाती है जिसकी जीभ को काटा जा रहा था। और ऐसा इसलिए क्योंकि आज सुबह वो सबको भड़काने की कोशिश कर रही थी, जिसको देखकर सिसिलिया घबरा जाती है और वो वहां से भाग पाती कि तभी वहां पर सिस्टर फ्रांसेस्का आ जाती है, जो कि सिसिलिया को बताती है कि उस जगह पर आकर कोई भी वापस नहीं जा सकता और तभी फ्रांसेस्का उसको पकड़कर उसके रूम में बंद कर देती है, यानी कि वो भी इस खेल में मिली हुई थी। अब अगली सुबह हम वापस से फ्रांसेस्का को देखते हैं जिसकी आंख सिसिलिया के चिल्लाने की वजह से खुलती है। तभी वहां पर टेडेस्की भी आ जाता है और वो लोग देखते हैं कि सिसिलिया का मिसकैरेज हो गया था, जिसको देखने के बाद सब बहुत ही ज्यादा दुखी हो गए थे। साथ ही साथ टेडेस्की भी बहुत ज्यादा डर गया था, इसलिए वो सिसिलिया को तुरंत ही अपने साथ कार में बैठाकर वहां से हॉस्पिटल लेकर जाने लगता है। और अब इन लोगों के वहां से निकलने के बाद फ्रांसेस्का जब रो रही थी तभी उसकी नजर सिसिलिया के बिस्तर के नीचे पड़ती है तो वहां पर एक मरा हुआ मुर्गा पड़ा था, जिसका मतलब सिसिलिया ने उन्हें बेवकूफ बनाया था ताकि वो वहां से बाहर जा पाए। इसलिए फ्रांसेस्का इसके बारे में तुरंत ही टेडेस्की को कॉल करके बता देती है, लेकिन तब तक टेडेस्की खुद ही सब कुछ जान गया था। पर तभी टेडेस्की कार को रुकवाता है और सिसिलिया से भागने के लिए कहता है। तब सिसिलिया को लगता है कि टेडेस्की अच्छा इंसान है, पर जैसे ही वो वहां से भागने की कोशिश करती है तब टेडेस्की और डीकन वापस आकर सिसिलिया को पकड़ लेते हैं और वहां से उसे वापस कॉन्वेंट में लेकर चले जाते हैं। और तभी टेडेस्की उसको वापस से वही कील दिखाता है जिसको फ्रांसेस्का ने उसको कभी दिखाया था। और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं इस movie के भयानक असली पत्ते। अब टेडेस्की सिसिलिया को बताता है कि असल में ये कील उन्हीं कीलों में से एक है जिससे कि रियल JesusChrist को सूली पर चढ़ाया गया था, यानी कि क्रूसीफाई करा गया था, और इसलिए उसके अंदर JesusChrist का डीएनए है। साथ ही साथ वहां पर हमको ये भी पता चलता है कि असल में टेडेस्की फादर बनने से पहले एक बायोलॉजिस्ट हुआ करता था और जब से उसे वो कील मिली है तब से वो उसमें से डीएनए को निकाल कर ढेर सारी सिस्टर्स को उस डीएनए से प्रेग्नेंट कर चुका है, लेकिन उसे किसी के साथ भी कामयाबी नहीं मिली। कुछ ही समय में हर सिस्टर का मिसकैरेज हो जाया करता था, पर 20 साल में ऐसा पहली बार हुआ था कि सिसिलिया का वो बेबी जो है वो अच्छे से पल रहा था। अब ये सब जानने के बाद सिसिलिया और ज्यादा परेशान हो जाती है कि ये सभी लोग तो सनकी हैं। खैर तभी सिसिलिया को वो एक रूम में लेकर जाता है जहां पर ढेर सारे प्री मैच्योर बेबीज को रखा गया था जो कि मारे गए थे। और अब फादर सिसिलिया के पैर में भी वैसा ही क्रॉस का साइन बना देता है जैसा कि सिसिलिया ने पहले एक बूढ़ी सिस्टर के पैर में देखा था। यानी कि यहाँ से कोई वापस नहीं जाता था, जिनके बच्चे मर जाया करते थे उनको यहीं पर रख लिया जाता और वो यहीं पर ही बूढ़ी होकर खत्म हो जाया करती थी।
साथ ही साथ सिसिलिया को समझ में आ गया था कि अगर उसको खुद की जान बचानी है तो उसको वहां से भागना ही पड़ेगा। पर अभी के वक्त पर उसको एक रूम में बंद कर दिया जाता है जहां पर उसको समझ में आता है कि उसके रूम में जो नोट लिखा गया था उसका मतलब था कि वो बच्चा जो पैदा होगा वो सब सही कर सकता है और बिगाड़ भी सकता है, और मे बी ऐसा इसलिए होगा क्योंकि वो खून बेशक से जीसस क्राइस्ट का था, लेकिन वो उन्हें पीड़ा देकर निकाला गया था, इसलिए वो शापित होगा। खैर अभी के टाइम पर सिसिलिया वहां से बाहर निकलने के लिए बहुत जोर जोर से चिल्लाने लगती है, पर कोई भी उसकी मदद करने के लिए नहीं आता। और अब उसको तभी बाहर निकाला जाता है जब उसका अल्ट्रासाउंड होना था, लेकिन तभी वहां पर मदर सुपीरियर भी मौजूद होती है। इसलिए टेडेस्की अल्ट्रासाउंड के बाद थोड़ी देर मदर सुपीरियर को सिसिलिया के पास छोड़कर डॉक्टर से बातें करने के लिए चला जाता है। और अभी के टाइम पर सिसिलिया को मौका मिल गया था, इसलिए सबसे पहले वो वहां पर मदर सुपीरियर के ऊपर हमला कर देती है और वहां पर रखे हुए इक्विपमेंट की हेल्प से उन्हें मार डालती है, उनका चेहरा पूरा बिगाड़ देती है, जिससे मदर सुपीरियर की वही मौत हो गई थी। साथ ही साथ वो जैसे ही बाहर निकलती है तो बाहर वो फादर फ्रैंको को भी चेन से गला दबाकर मारने लगती है, जिसके बाद वो सीधा उस रूम में आ गई थी जहां पर जीसस क्राइस्ट वाली नेल रखी हुई थी, यानी कि कील रखी हुई थी। तभी वो उस कील को उठाती है और उस रूम में जाती है जहां पर जीसस क्राइस्ट का डीएनए और सारे के सारे प्रीमेच्योर बेबीज को रखा गया था। और आगे किसी और के साथ ऐसा ना हो, इसलिए सिसिलिया उस पूरी जगह पर इथेनॉल फैला देती है। और अब वो वहां पर आग लगाने ही वाली थी कि तभी वहां पर टेडेस्की आ जाता है, लेकिन सिसिलिया के हाथ में लाइटर देखकर वो आगे नहीं बढ़ता। लेकिन सिसिलिया को लेबर पेन होना चालू हो गया था और इसी बात का फायदा उठाते हुए टेडेस्की सिसिलिया को रोकने की कोशिश करने लगता है, लेकिन वो किसी तरह से खुद को छुड़ाकर बाहर जाती हुई गेट लॉक कर देती है। लेकिन तब तक टेडेस्की ने भी सिसिलिया के बाल पकड़ लिए थे। तब सिसिलिया लाइटर जलाकर रूम में फेंक देती है, जिससे वहां पर आग लग जाती है। पर अभी भी टेडेस्की जिंदा बचा हुआ था और वो वापस से सिसिलिया का पीछा करने लगता है। साथ ही साथ वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में था क्योंकि सिसिलिया ने सारे डीएनए को बर्बाद कर दिया और अब सिसिलिया के पेट में ही जीसस क्राइस्ट का आखिरी डीएनए मौजूद था। सिसिलिया भी वहां से जल्दी से जल्दी भागने की कोशिश कर रही थी और अब वो भागती हुई एक टनल के पास पहुंच जाती है जो कि कॉन्वेंट में ही बनी हुई थी। और अब अपनी जान बचाने के लिए सिसिलिया टनल के अंदर छुप जाती है, लेकिन तब तक टेडेस्की भी बाहर आ गया था जो कि बार बार सिसिलिया को बुलाया जा रहा था, उसको गुस्से भरी आवाज से बुला रहा था। लेकिन सिसिलिया कोई भी जवाब नहीं देती कि तभी उसकी नजर साइड में पड़ती है जहां पर एक सिस्टर की डेड बॉडी पड़ी हुई थी, जिसको देखकर सिसिलिया बहुत डर जाती है और मेरे ख्याल से शायद से ये स्टार्टिंग वाली सिस्टर हो सकती है। अब सिसिलिया किसी तरह से वहां से निकलती है जहां पर टनल में थोड़ा और ढूंढने पर उसे ऊपर जाने का एक रास्ता दिखाई देता है जहां से वो सीधा बाहर जा सकती थी। पर अभी वहां पर टेडेस्की वापस आकर सिसिलिया को पकड़ लेता है और अब वो सिसिलिया के पेट को काटने की कोशिश कर रहा था ताकि वो उस बच्चे को जल्दी बाहर निकाल सके, क्योंकि ऑलरेडी सिसिलिया को लेबर पेन चालू हो गए थे। लेकिन इस बार सिसिलिया उसी कील को टेडेस्की की गर्दन में मार देती है जिसके अंदर जीसस क्राइस्ट का खून था, जिससे होता यह है कि टेडेस्की की मौके पर ही मौत हो जाती है। फिर जब सिसिलिया बाहर आती है तभी उसके पेट में बहुत दर्द होने लगता है और अब वो उस बच्चे को भी जन्म दे देती है, जिसको हमें दिखाया तो नहीं जाता, लेकिन उस बच्चे की आवाज से हम समझ पाते हैं कि असल में ये शैतान का बच्चा है, क्योंकि ये कील जो थी वो जीसस क्राइस्ट को दुख देने के लिए थी।
यानी कि ये बच्चा एंटी क्राइस्ट होता है। और ये जितने भी कॉन्वेंट वाले थे, वो इनडायरेक्टली जीसस क्राइस्ट को नहीं, बल्कि डेविल को ज़िंदा कर रहे थे। अब या तो ये हो सकता है कि शायद से टेडेस्की यहाँ पर डेविल वर्शिपर ही होगा, जिसके बारे में डिटेल में तो नहीं बताया गया, या फिर ये भी हो सकता है कि ये लोग अनजाने में ऐसा एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। और ये सब जानकर सिसिलिया भी लड़खड़ाती हुई किसी तरह से पास में पड़े हुए एक बड़े से पत्थर को उठाती है और उस बच्चे को जान से मारकर वहाँ से चली जाती है, क्योंकि उसको पता था कि ये डेविल का बच्चा है, ना कि जीसस क्राइस्ट हैं। और बूम। इसी के साथ में ये movie यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी immaculate फिल्म की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये फिल्म अच्छी लगी होगी। मुझे पर्सनली movie का कॉन्सेप्ट काफी बढ़िया लगा, काफी इंटरेस्टिंग लगा, काफी डिफरेंट था ये। इट्स लाइक कि supernatural horror meets with the technology. बाकी आप लोग बताना कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। मुझे तो लगता है कि ये इस साल की one of the best proper horror movies में से एक हो सकती है। आपको याद होगा कि एक movie आई थी Exorcism Of God, जो कि सरप्राइजिंगली काफी बढ़िया थी। ये भी बिल्कुल वैसी ही है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई डाउट है तो comment सेक्शन में आप पूछ सकते हो। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।